नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए। आज के इस वीडियो में हम लोग Three Phase Locomotive का जो फ्रेट लोको है उसके शेड्यूल के बारे में बात करेंगे, मतलब WAG9 और WAG9H के शेड्यूल के बारे में यहाँ हम लोग बात करेंगे। यहाँ पर देखिए कुछ रेलवे बोर्ड के लेटर का रेफरेंस दिया गया है, जैसे एक 2007 का रेलवे बोर्ड का लेटर है, दूसरा 2016 का है, फिर 2020 का है और सबसे लेटेस्ट 7 दिसंबर 2022 का है। तो इन रेलवे बोर्ड के लेटर के रेफरेंस पे ये शेड्यूल चार्ट बनाया गया है। इसमें टोटल 3 कॉलम बने हैं। सबसे पहला है मेंटेनेंस शेड्यूल, फिर है पीरियोडिसिटी और उसके बाद ड्यूरेशन। अब हम लोग यहाँ शेड्यूल के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला जो शेड्यूल है वो है ट्रिप इंस्पेक्शन यानी टीआई। तो जो टीआई होता है फ्रेट एबीबी लोको का वो 45 डेज़ का होता है, यानी चाहे आपका WAG9 LOCO हो या WAG9H हो, ये 45 दिन में इसका टीआई किया जाएगा और इसके लिए सेट को मिलते हैं 4 आवर। उसके बाद जैसा कि आप लोग जानते हैं कि टोटल हमारे 3 शेड्यूल और होते हैं, आईए, आईबी और आईसी। तो जो Conventional Electric Loco थे उसमें 60 डेज़ के मल्टीपल में आईए, आईबी और आईसी होता था और इसमें 90 डेज़ के मल्टीपल में होते हैं। जैसे आईए इसका होगा 90 डेज़ का, आईबी 90 का सेकंड मल्टीपल यानी 180 और आईसी 90 का 3 टाइम मल्टीपल यानी 270 डेज़, यानी आईए 90 डेज़ का होगा और अगर 90 में 2 से मल्टीप्लाई कर दिए यानी 180 डेज़ ये आईबी हो गया और 90 में 3 से मल्टीप्लाई कर दिए यानी 270 डेज़ ये आईसी होगा। और सेट को आईए शेड्यूल करने के लिए 4 आवर, आईबी शेड्यूल करने के लिए 6 आवर और आईसी शेड्यूल करने के लिए 8 आवर मिलते हैं। फिर ये जो मेजर शेड्यूल है इसके बारे में बात कर लेते हैं, टीओएच, आईओएच और पीओएच। टीओएच का मतलब होता है टर्म ओवरहालिंग। तो एबीबी जो फ्रेट लोको हैं उनमें टीओएच 3 ईयर पे होता है, उसके बाद 9 ईयर पे होता है और उसके बाद 15 ईयर पे होता है। ये जो पहला टीओएच है इसको करने के लिए सेट को 6 वर्किंग डे मिलता है और उसके बाद वाले जो टीओएच हैं यानी 9 ईयर और 15 ईयर वाले, उसके लिए सेट को 8 वर्किंग डेज दिया जाता है। उसके बाद होता है आईओएच, जिसको इंटरमीडिएट ओवरहालिंग कहते हैं। ये 2 बार होता है, एक होता है 6 ईयर पे यानी 72 मंथ पे और टॉलरेंस के लिए प्लस माइनस 6 मंथ दिया है, साथ ही 8 लाख किलोमीटर इनमें से जो पहले हो जाएगा। और दूसरा आईओएच ये होता है 12 ईयर पे, टॉलरेंस के लिए प्लस माइनस 6 मंथ रहता है या 16 लाख किलोमीटर दोनों में से जो पहले हो जाएगा। और आईओएच को करने के लिए सेट को 11 वर्किंग डे दिया जाता है। फिर आता है पीओएच यानी पीरियडिकल ओवरहालिंग। ये 18 ईयर में होता है और टॉलरेंस के लिए प्लस माइनस 6 मंथ रहेगा या 24 लाख किलोमीटर जो पहले होगा। और इस शेड्यूल को करने के लिए सेट को 28 वर्किंग डेज दिया जाता है। अब ये याद कैसे करेंगे उसके लिए देख लेते हैं कि ये जो टीओएच है इसके लिए पीरियोडिसिटी 3 टाइम्स है। फर्स्ट है थ्री ईयर पे, सेकंड है थ्री को थ्री से मल्टीपल कर देते हैं यानी नाइन ईयर के लिए, और थर्ड है थ्री को फाइव से मल्टीपल कर देते हैं यानी फिफ्टीन ईयर के लिए। उसके बाद आईओएच को याद करने का तरीका ये है कि जो पहला वाला टीओएच था यानी थ्री ईयर, इसको हम दिमाग में रखते हैं, और आईओएच जब इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आता है सिक्स ईयर या सेवेंटी टू मंथ्स। ये पहला आईओएच रहेगा, और जब इसको हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आएगा हमारा वन फोर्टी फोर मंथ या ट्वेल्व ईयर। और अगर इसी को हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा टू हंड्रेड सिक्सटीन मंथ या एटीन ईयर आएगा, जो कि हमारे पीओएच के लिए पीरियोडिसिटी है। तो इस तरह हम मल्टीपल में इसको हम याद कर सकते हैं कि टीओएच के लिए थ्री ईयर, आईओएच के लिए सिक्स ईयर और ट्वेल्व ईयर होता है, और पीओएच के लिए एटीन ईयर होता है। और आईओएच और पीओएच में हमारे सिक्स मंथ का टॉलरेंस दिया गया है। इस तरह से हम इसको याद कर सकते हैं। जैसा कि Conventional Loco में होता है कि टीआई ट्रिप सेट में होता है और आईए, आईबी, आईसी जो शेड्यूल है वो हमारे होम सेट में भी हो सकते हैं और फॉरेन सेट में भी हो सकते हैं। टीओएच और आईओएच हमारे होम सेट में ही होंगे, और पीओएच के लिए पहले से अलाटेड वर्कशॉप है तो पीओएच जो होता है वो वहीं पे किया जाता है। तो इस वीडियो में हम लोगों ने जो रेलवे बोर्ड का करंट लेटर है उसके अकॉर्डिंग एबीबी के जो फ्रेट लोको हैं उनके शेड्यूल को हम लोगों ने यहाँ पर देखा। अगले वीडियो में हम लोग एबीबी के पैसेंजर लोको के शेड्यूल के बारे में बात करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.